भारतीय इतिहास में छत्रपति शिवाजी महाराज एक अद्वितीय राजनीतिक और सैन्य नेता रहे हैं, जो ने महाराष्ट्र के इतिहास में स्वतंत्रता संग्राम के प्रेरणा स्रोत के रूप में बहुत योगदान किया। इस महान नेता को छत्रपति के उपाधि से सम्मानित किया गया था, जिसका श्रेय उनके निष्ठावान समर्थक और गुरु संत ramdas swami को जाता है। छत्रपति शिवाजी महाराज को छत्रपति कहा जाना उनके धार्मिक और सामाजिक सुदृढ़ता, वीरता और न्याय के प्रति उनके समर्थन का परिचायक है। यह उपाधि उन्हें एक धर्मरक्षक और प्रजा के रक्षक के रूप में बनाए रखने का संकेत करती है। छत्रपति शिवाजी महाराज को इस उपाधि से सम्मानित करने का श्रेय उनके गुरु संत ramdas swami को जाता है। ramdas swami ने शिवाजी महाराज को नहीं सिर्फ एक शासक के रूप में बल्कि एक सच्चे धर्मरक्षक और प्रजा के भले के लिए समर्थन करने वाले नेता के रूप में भी देखा। उन्होंने शिवाजी महाराज के प्रजा के प्रति उनके सामर्थ्य और धर्म के प्रति समर्पण को देखकर उन्हें छत्रपति उपाधि से सम्मानित किया। छत्रपति शब्द का अर्थ है छत्र का पति या रक्षा करने वाला। यह शब्द संस्कृत भाषा से आया है और इसका मतलब है कि शिवाजी महाराज ने अपने प्रजा की सुरक्षा करने और उनके हित में समर्थ रहने का आदर्श बनाए रखा। छत्रपति एक शासक के रूप में नहीं बल्कि एक समर्थ और सजीव धर्म रक्षक के रूप में भी जाने जाता है, जो अपने राज्य की सुरक्षा और समृद्धि के लिए प्रतिबद्ध रहता है। छत्रपति शिवाजी महाराज की विशेषता यह थी कि उन्होंने न केवल राजा के रूप में अपने राज्य को प्रबंधित किया, बल्कि उन्होंने अपनी प्रजा की भलाइयों के लिए जीवन जीने का आदान प्रदान किया। उनका नारा था, स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे प्राप्त करूंगा। उनका उद्देश्य सिर्फ अपने राज्य की सुरक्षा नहीं था, बल्कि उन्होंने अपनी प्रजा को समृद्धि और समृद्धि का मार्ग दिखाने का प्रयास किया। छत्रपति शिवाजी महाराज को छत्रपति बनाने वाले संत ramdas swami के समर्थन ने शिवाजी महाराज को एक अनूठा और महान राजा बना दिया। उनकी नेतृत्व और धर्मरक्षा की भावना ने उन्हें छत्रपति शिवाजी महाराज के रूप में लोकप्रिय बना दिया, जिसकी स्मृति आज भी हमारे दिलों में बसी है। उनका योगदान और उनकी उपाधि हमें एक महान नेता और देशभक्त के रूप में स्मृति में रखे जाने चाहिए।